तो दोस्तो फाइनली ओपो K5 लॉंच होने वाला 17 अक्टूबर को चाइना के अंदर और दोस्तो लॉंच से पहले इस स्मार्टफून का लगबग हरे के स्पेसिफिकेशन कन्फाम हो चुका है जैसे कि दोस्तो यहाँ पर आपको दिखने को मिलने वाला स्नैप ड्रगेंग के 730G का प्रोसेसर 64 मेगा पिक्सल का क्वार्ड रिर कैमरा और 32 मेगा पिक्सल का सेलफी कैमरा और उसके साथी दोस्तो मैं आपको बता दू कि इस स्मार्टफून का वेस्वेरेंट आपको 20,000 रुपीज के अंडर देखने को मिलने वाला है तो चलिए दोस्तो इस वीडियो म बिल्ड और डिजाइन से तो दोस्तो ओपो के 5 में देखने को मिलने वाला रियल मी एकस्टी के जैसा ही बहुत ही बैतरीन ग्लास फिनिसिंग का डिजाइन जो की आने वाला है कोर्णिंग के गुरिला ग्लास 5 के प्रोटेक्शन के साथ और उसके साथ ही दोस्तो बैक इंच का एक Full HD Plus Super AMOLED डिस्पले जो की आने वाला एक बहुत ही बैतरीन चोटे से नौच के साथ और उसके साथ ही दोस्तो इस स्मार्टफोन में आपको देखने को मिलने वाला इंडिस्पले फिंगर पिंट सेंसर का सपोर्ट जो की बहुत ही अल्टरा सॉनिक और फास्ट का प्रोसेसर जो की 2.2 GHz पर क्लॉक है और जैसा कि Redmi K20 में हमें देखने को मिला था तो दोस्तो अगर आप Redmi K20 पर्चेस करने की सोच रहे थे तो आप थोड़ा वेट कर ले क्यूंकि दोस्तों OPPO K5 का स्टार्टिंग प्राइस आपको 20,000 रुपीस के अराउंड ही देखने को मिलने वाला है तो आप से रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर आप एक अच्छे स्मार्टफोन पर्चेस करने की सोच रहे थे तो आप इस स्मार्टफोन का वेट कर सकते हैं आप बात कर लेते हैं दोस्तों स्मार्टफोन की बैटरी की तो दोस्तों स्मार्टफोन में देखने देखने को मिलने वाला 64 Megapixels का Quad Rear Camera का सपोर्ट जो की प्राइमरी 64 Megapixels Sensor G1 के साथ आने वाला है और उसके साथ ही है आपर आपको 13 Megapixels का एक Ultra Wide Angle Lens, 2 Megapixels का एक Micro Lens और 5 Megapixels का एक Depth Sensor देखने को मिलने वाला इस स्मार्टफोन में तो फाइनली बात करें दोस्तों स्मार्टफोन के Pricing की तो दोस्तों स्मार्टफोन का Base Variant आपको देखने को मिलने वाला 20,000 रुपीज के आराउंड जो की आने वाला 6 GB RAM, 64 GB internal storage के साथ और उसके साथ ही दोस्तों स्मार्टफोन का Higher Variant आपको 24,000 रुपीज के आराउंड देख जो की आने वाला Color OS 6.1 के साथ और फाइनली बात करें दोस्तों स्मार्टफोन की रिलीज डेट की तो दोस्तों स्मार्टफोन को ऑक्टूबर 17 को चाइना के अंदर लांच किया जाने वाला है उसके बाद इस स्मार्टफोन को इंडिया में नौमबर के महिने तक लांच किय जा सकता है तो दोस्तों यही थी स्मार्टफोन के बारे में कनफर्म लिक्स चुकि मैंने इस वीडियो में आपके साथ सीहर किया है तो उमीद करूँगा कि आपको ये वीडियो पसंद आएगी अगर वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करिएगा कमेंट करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में जब तक के लिए कीप स्माइल